हेलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, very good afternoon to everyone. बेटा कैसे हो आप सब? Welcome to the biology classes. हम पढ़ रहे हैं DIVERSITY IN LIVING ORGANISMS और बेटा इसमें हम Animal Kingdom पे आ गए हैं और आज आप लोग कुछ इंटरेस्टिंग और चीज़ें पढ़ोगे, that is about the worms that cause diseases specifically to the humans, यानी हमारे अंदर भी वॉर्म्स पाए जाते हैं, ठीक है। तो आज हम उसके रिगार्डिंग पढ़ेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। देखो पढ़ने में बहुत इंटरेस्टिंग होता है क्योंकि हम different different organism, specially different different animals के बारे में पढ़ रहे हैं। अब वो एनिमल्स चाहे माइक्रोस्कोपिक हो, मैक्रोस्कोपिक हो, एरियल हो, चाहे एक्वेटिक हो, चाहे टेरेस्ट्रियल हो, चाहे एम्फीबियंस हो, बट द थिंग इज कि हम उनके बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक्स बहुत ज़्यादा, देखो मैं तुम्हें बताती हूँ, कैरेक्टरिस्टिक्स याद करने का तरीका बताती हूँ। एनिमल्स को देखते ही तुम्हें कैरेक्टरिस्टिक याद हो जानी चाहिए। क्यों? जो हम पढ़ रहे हैं उसके बारे में वो उसकी फिजिकल कंडीशंस ही होती हैं कि वो दिखता कैसा है, उसकी शेप क्या है, वो खाता कैसा है, यही सब पढ़ रहे हैं ना। तो इसीलिए मैंने क्या किया है, तुम्हें NCERT पढ़ाने से पहले पिक्चर्स दिखाऊंगी उन रियल ऑर्गेनिजम्स की, डायग्राम्स दिखाऊंगी, समझाऊंगी और फिर हम NCERT पढ़ेंगे। इससे क्या होगा बेटा, चीज़ें तुम्हारे दिमाग में सेट होने लगेंगी, ठीक है। वेरियस ऑर्गेनिजम्स के बारे में हम जान रहे हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है ये, काफ़ी बच्चे इस चीज़ में इंटरेस्ट लेते हैं, तो मैं तो कहूँगी आराम से पढ़ो, कोई जल्दबाजी है नहीं। काफ़ी बच्चों के बेटा पेपर स्टार्ट हो चुके हैं, काफ़ियों के नहीं हुए हैं, होने वाले हैं। तो everyone all the very best to you. मेरी बेस्ट विशेस बेटा, मेरी और तुम्हारे सभी टीचर्स की बेस्ट विशेस तुम्हारे साथ हैं। अच्छे से पेपर करके आना, बहुत सारे बच्चे बहुत मेहनत कर रहे हैं तो अच्छे ही मार्क्स लेके आएंगे, डोंट वरी, प्रेशराइज फील नहीं करना। जितना कर सकते हो अपनी तरफ से बेस्ट दो, हंड्रेड परसेंट दो, hard works always pays off, ठीक है। तुम्हारी मेहनत ज़रूर रंग लाएगी, ठीक है। तो चलो बेटा आज स्टार्ट करते हैं हम आज का लेक्चर। स्टार्टिंग में तुम्हें बताना चाहूँगी class10, जिसमें बस तुम जाने ही वाले हो, ज़्यादा टाइम रहा नहीं है बेटा। उसमें टेंथ ऑफ मार्च 2021 से एक तुम्हारा वीआईपी कोर्स हम स्टार्ट कर रहे हैं। जब तुम टेंथ में जाओगे तो टेंथ बेटा एक बोर्ड क्लास होती है, है ना, और उसमें स्टार्टिंग से ही अगर अटेंशन पे की जाए तो बेटा वो मार्वलस क्लास बन सकती है तुम्हारी, तुम्हारा नाम मेरिट लिस्ट में आ सकता है। और एक इस स्टेज पे आके बच्चे को ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि टाइम मैनेजमेंट कैसे करना है, हमें पढ़ाई कैसे करनी है, सिलेबस ऑन टाइम ख़त्म कैसे करना है, रिविजन्स कैसे करनी है, ये सारी चीज़ें तुम्हें पता हो। ऐसा ना हो कि टाइम निकल जाए और फिर तुम्हें ऐसा लगे कि प्रॉपरली अगर मैं स्टार्टिंग से अगर मैंने ध्यान दिया होता तो इतना बर्डन मुझे एंड में फील नहीं होता, क्योंकि बोर्ड में बेटा सारी बुक आती है हमारी, है ना। एंड वैसे नॉर्मल एग्जाम्स में, अ, चैप्टर डिवाइड हो जाते हैं स्कूल के अकॉर्डिंग, डिफरेंट डिफरेंट स्कूल अपने अपने अकॉर्डिंग चैप्टर डिवाइड कर लेते हैं, but <coughs> when we talk about the boards उसमें पूरी बुक आनी चाहिए आपको। और ऐसे में आप एक रटने का सहारा नहीं ले सकते, you have to understand the concepts. आपको कॉन्सेप्ट पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है, कॉन्सेप्ट समझने पड़ेंगे और समझने के बाद कोई प्रॉब्लम नहीं होती बेटा। एक बार अगर समझ आ जाता है तो, अ, क्या होता है फिर आप वो भूलते नहीं हो चीज़ें। मैं तो कहती हूँ आप एक्सप्लोर किया करो, जैसे Animal Kingdom हम पढ़ रहे हैं ना, तो आज जो हम पढ़ेंगे ना जिन एनिमल्स के बारे में, वो तुम आसपास एक्सप्लोर कर सकते हो। हाँ, तो उन्हें एक्सप्लोर करना, ठीक है, तो इससे तुम्हें चीज़ें ज-, जल्दी याद रहेंगी, क्योंकि जब हम खुद चीज़ों को एफर्ट डाल के सीखते हैं ना, वो चीज़ें हमारे दिमाग में, जहन में ज़्यादा टाइम तक रहती हैं रेदर देन जो हम चीज़ें पढ़ते हैं किताबों में देखते हैं, ठीक है। तो चलो बेटा, इस कोर्स में क्या हो रहा है, पहली बात तो बेटा ये कोर्स जो है एग्जैक्ट 1 ईयर का आपका कोर्स है, यानी आपकी पूरी टेंथ हमारे साथ आएगी, ठीक है। हम तुम्हारे साथ खड़े रहेंगे, तुम्हारे एक एक स्टेप पे तुम्हारे साथ रहेंगे, तुम्हें बताएँगे कि कैसे क्या पढ़ना है, कैसे किस डायरेक्शन में जाना है, कैसे बोर्ड में फुल मार्क्स लेके आने हैं। सारे ही सब्जेक्ट्स जो मेन मेन होते हैं बेटा सारे तुम्हारे कवर करवा दिए जाएँगे, so don't worry at all. 3 classes per day तुम्हें मिलती हैं बेटा, 6 डेज इन अ वीक तुम्हें क्लासेस दी जाएँगे, सिर्फ एक दिन का ऑफ मिलेगा, उसमें भी तुमको होमवर्क दिया जाएगा, तुम्हें नोट्स प्रोवाइड किए जाएँगे टीचर्स के, स्लाइड्स दी जाएँगे और टेस्ट तुम्हें एनालाइज करने के लिए भी लिया जाएगा। वीकली मोटिवेशन होगा, गाइडेंस होंगी, बुक्स होंगे, पी वाई क्यूज होंगे, यानी कि ये समझो तुम्हें कहीं से कोई कसर नहीं छोड़ेंगे कि तुम टेंथ में अपने आप को प्रेशराइज फील करो या ऐसा फील करो कि मैम मेरी तो रिवीजन हुई नहीं, मेरा तो सिलेबस हुआ ही नहीं, ऐसा तो कुछ बेटा बचा ही नहीं है। ये सारे बेनिफिट जो तुम मेरे पीछे देख पा रहे हो, जैसे टॉप टीचर्स तुम्हें पढ़ाएँगे, एक्सपीरियंस टीचर्स पढ़ाएँगे, डाउट क्लियरिंग सेशंस होंगे बेटा, so don't worry at all. Practice sets तुम्हारे करवाए जाएँगे, चाहे वो होमवर्क के थ्रू हो, नोट्स के थ्रू हो, important questions, P Y Qs which are very important in the board classes. Dual teacher का ऑप्शन मिलता है बेटा तुम्हें इस बार, जिस भी टीचर से तुम्हें पढ़ना अच्छा लगता है आप उसी टीचर से पढ़ो, ठीक है, आपकी चॉइस है, एक सब्जेक्ट के ऊपर डुअल टीचर्स हैं। नेक्स्ट क्लासेस बेटा अप्रॉक्स आपको 500, 480 के अराउंड आपको क्लासेस दी जाएँगी, which is very quite, uh, great deal, क्योंकि 365 डेज होते हैं कहाँ पे बेटा आपके एक, uh, साल में, और उसमें भी आपको 480 क्लासेस मिल रही हैं, तो आप बहुत चीज़ें सीख जाओगे इसमें। Guidance which is very important for each and every of you, each and every one of you. ये आपके टीचर्स हैं बेटा, मिल लो इन सभी से, जिससे भी आपको अच्छा लगता है पढ़ना आप उन्हीं से पढ़ना। आगे चलते हैं, कोर्स की फीस है only 6000 rupees for exact 1 year, which is very, uh, you can say, uh, cost effective course जो तुम्हें मिल रहा है, क्योंकि ऑफलाइन दिस इज इम्पॉसिबल और ऑनलाइन भी बेटा आजकल इससे सस्ता कोर्स तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है, अपनी तसल्ली कर लो। और मैं तो ये कहूँगी बेटा, एक बोर्ड क्लास में तुम पहली बार जा रहे हो, ट्वेल्थ का बच्चा फिर भी जानता है कि बोर्ड क्लास में हमें कैसे किस तरह से, अ, मैनेज करना है टाइम को, पर तुम पहली बार जा रहे हो तो you should opt for this course. Course के बारे में डिटेल जानना चाहते हो तो कोई बात नहीं, इस नंबर पे कॉल कर लेना। अ, कॉल नहीं लग रहा या करना नहीं है एज यू विश तो आप कमेंट करके पूछ लो, चाहे अभी ही वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ लो, तुम्हें सारे के सारे सोल्यूशन दे दिए जाएँगे। अभी, अभी फिलहाल तुम्हें क्या करना है, अभी आपको सिर्फ इतना करना है कि ये बताओ अपना interest, class 10th board VIP course join करने को आप में से कितने बच्चे इंटरेस्टेड हैं, जल्दी बताएँ बेटा। लुक एट योर स्क्रीन्स। चलिए बेटा करते हैं अब अपने लेक्चर की स्टार्ट, ठीक है। वेरी इंटरेस्टिंगली बहुत नई चीज़ें सीखने वाले हो। अच्छे से अपनी सीट की पेटी बांध लें और बैठ जाएँ पीछे होके, अपने हाथ में रखें एक नोटबुक और पेन और एक अपना साइंस वाला दिमाग खोल के रखना जिसमें एक्सप्लोरेशन होता है, इमेजिनेशंस होती हैं, फैक्ट्स और लॉजिक को समझने का एक ये कह लो हुनर होता है, वो दिमाग खोल के रखो। अब हम स्टार्ट करें बेटा आज का लेक्चर। सबसे पहले आपके सामने लेके आऊँगी मैं क्विज, उसमें दो क्वेश्चंस हैं, दोनों ही क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं मेरे सभी बच्चों को जो सामने बने हुए हैं। और देखो आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आते तो कोई बात नहीं, अटेम्प्ट करके देखो, तुम्हें साथ के साथ मैं एक्सप्लेनेशन दे दूँगी, ठीक है। चलो बेटा क्वेश्चन नंबर 1 ये रहा तुम्हारी स्क्रीन पे। One of the following is not an annelid. Annelida इनमें से कौन सा नहीं है? अब मैम Annelida क्या होता है आपने तो बताया ही नहीं, कोई बात नहीं, आज हम वही पढ़ेंगे। तुम बस इसमें से अटेम्प्ट करो, एक बार क्वेश्चन अटेम्प्ट करो। लो मैं साइड हट जाती हूँ। आ, बेटा ये डी ऑप्शन है सी आर्किन्स। क्या है? सी आर्किन्स, जल्दी से बताएँ, ये लो जल्दी से मार्क करें। ओके डन। चलो बेटा next question. Next question is true coelom. बताया था मैंने सीलम क्या होता है, body cavity appeared for the first time, यानी कि ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर ट्रू सीलम पहली बार हुई आई थी, यानी उनके अंदर बॉडी कैविटी पहली बार आई थी। बताओ जल्दी से, मोलस्का, Nematoda, Annelida या फिर आर्थ्रोपोडा, जल्दी बताएँ बेटा। All the very best to all of you.
ओके बेटा done. So let's start with explanation. यहीं से हम एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। मेरे पीछे वाला ऑप्शन बेटा आर्थ्रोपोडा है, तो कोई बात नहीं, मैंने आपको ये डिक्टेट कर दिया है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब हम पढ़ते हैं एक्चुअली हमसे क्वेश्चन पूछ क्या रहा है। Question is true coelom appeared for the first time in coelom. बेटा सीलम मतलब पहली बार तो होता है बॉडी कैविटी। क्या होता है? बॉडी कैविटी। यानी कि ऐसे कौन से ऑर्गेनिज्म है जिनमें पहली बार एक ट्रू सीलम आई थी, ट्रू बॉडी कैविटी आई थी। क्या वो मोलस्का थे? बिल्कुल नहीं, मोलस्का नहीं थे बेटा। क्या वो Nematoda थे? जी नहीं, वो Nematoda भी नहीं थे। तो क्या वो Annelida थे? जी हाँ बेटा, Annelida ही ऐसे ऑर्गेनिज्म थे जिनके अंदर पहली बार ट्रू बॉडी कैविटी आई थी या ट्रू सीलम आई थी। सीलमेट हम उनको बोल सकते हैं। आर्थ्रोपोडा भी नहीं थे, ठीक है। तो जिस भी बच्चे ने, अ, सी मार्क किया था वेरी गुड, जिसने नहीं किया था उसको अब पता चल गया, बल्कि और ज्यादा पता चलेगा क्योंकि अभी हम वही पढ़ने वाले हैं। चलो, question number one was one of the following is not an Annelida. इनमें से कौन सा Annelida नहीं है? नेरीस बेटा Annelida है, अर्थवॉर्म Annelida है, leech is also Annelida, sea urchins, sea urchins are not the Annelida, जो ठीक मेरे पीछे हैं, मैं यहाँ लिख देती हूँ सी अर्किन्स, ये है बेटा ऑप्शन नंबर डी। तो बेटा ये Annelida नहीं होते। तो according to you the question is, the answer is option number D, that is sea urchins. आपका करेक्ट आंसर हो जाता है आंसर नंबर डी। जिस भी बच्चे ने आंसर नंबर डी टिक किया है very good, this is the right answer, ठीक है। ये सारे क्या हैं बेटा, ये सारे क्या हैं, ये Annelida के ही एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। पर सी अर्किन्स हमारा Annelida, Annelida का एग्जाम्पल नहीं है। चलो अब मैम क्या बोल रही है, Annelida Nematoda, चलो पर तो दर्शन कर लो बेटा। आज हम इन्हीं वॉर्म्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये जो वॉर्म्स जिनको देख के भी हमें ऐसा लगता है कितने अजीब से हैं ना, अच्छा सा नहीं लगता, बट क्यों भाई, आप लोग साइंस के बच्चे हो, आपको ऐसा फील नहीं होना चाहिए, ठीक है। आगे अगर तुम मेडिकल लाइन में जाओगे, ऑप्ट करोगे इलेवेंथ में मेडिकल लाइन में और भी ज़्यादा जाओगे, कोई एमबीबीएस बनेगा, कोई सर्जन बनेगा, कोई डॉक्टर बनेगा, तो बेटा जी इनको हाथ में ले लेके भी आपको एक्सपेरिमेंट्स करने पड़ेंगे, ठीक है। तो हमें ऐसा फील नहीं करना कि मैम ये क्या लगा दिया आपने सामने, ठीक है, क्योंकि मुझे तो ऐसा फील नहीं होता, I am a medical teacher, so मुझे ऐसा कुछ भी फील नहीं होता, इसलिए तुम भी ऐसे बिहेव मत करना कि मैम हम आज ये पढ़ने वाले हैं, ठीक है। ये बहुत बहुत ब्यूटीफुल ऑर्गेनिजम्स हैं जो आपके सामने हैं बेटा। ये Nematoda होते हैं, आ, हाँ, जो आज हम पढ़ने वाले हैं इन्हें में हम अर्थवॉर्म वगैरह भी पढ़ेंगे। ये देख लिया आपने, चलो ये आपने रियल पिक्चर देख ली। अब हम देखते हैं एक माइक्रोस्कोपिक पिक्चर, ठीक है। ये देखो, ये है माइक्रोस्कोपिक पिक्चर ऑफ Nematoda. ये दिखाई दे रहे हैं आपको? ये देखो, मैं लाओ मैं चेंज करती हूँ कवर, अ, ये कलर अपने पेन का। ये, ये देखो, ये क्या है बेटा, ये सारे Nematoda हैं। ये देखो, ये वाला जो है ना, ये वाला जो Nematoda है, इसको ये वाला ऑर्गेनिज्म खा रहा है। देखो कैसे चिपक के इसको खाना शुरू कर रहा है, ध्यान से देखें, ये इसको खा रहा है। लाओ मैं साइड हो जाती हूँ, ये देखो दिखाई दे रहा है, ये इसको सक करके बेटा इसकी बॉडी को खा रहा है, ठीक है। हालाँकि हमें बात करनी है जो खाया जा रहा है इसकी, इसकी बात करनी है हमें। ये है Nematoda, ठीक है, ये सारे Nematoda हैं। चलो चले, चलो आगे चलते हैं। Let's start with introduction. बेटा Nematoda क्या होते हैं? ये वॉर्म्स होते हैं, हमने देख ही लिया पिक्चर, ठीक है। सिलेंड्रिकल शेप के वॉर्म्स होते हैं, मल्टी सेलुलर हैं, यूकैरियोटिक है, तो बहुत बेसिक सी चीज़ है। तो जो बेसिक चीज़ है वो हम पहले लिख लें क्योंकि हमें पॉइंटर्स बनाने हैं ना। तो चलो पहले लिख लो, they are multi cellular eukaryotes, इतना लिख लिया। दूसरी बात बेटा देखो, जैसे अगर मैं यहाँ पे एक वॉर्म बनाने की कोशिश करूँ, एक सिंपल सा वॉर्म, आ, ये लो कौन से कलर के, को, आ, ये लो इस कलर से बनाती हूँ। मान लो एक सिंपल सा मैंने वॉर्म बनाया है, रुक जाओ, ये देखो, ठीक है। तो बेटा ये जो वॉर्म है एक सिंपल सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर ही तो है। अगर मैं इसको ऐसे करूँ, इस तरह से अगर मैं इसको कट करूँ तो इसकी सिमेट्री बननी है। Left halves of, uh, right halves बिल्कुल, uh, आइडेंटिकल हैं दोनों एक दूसरे के। सिंपल समझो, जैसे ये है, ये पेन तुम्हें दिखाई दे रहा है, ये देखो अब दिखाई दे रहा है, इधर देखो, इस पेन को अगर मैं बीच में से, बीच में से एक कट सेक्शन लगाती हूँ तो बेटा दोनों ही तो सेम है ना, है ना। तो वही चीज है किसकी, Nematoda की। सो दे आर बेटा, they are bilaterally symmetrical, bilaterally symmetrical हम लिख सकते हैं, they are bilaterally symmetrical, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। दूसरी बात बेटा, ये भी होते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक, यानी कि इनके अंदर भी बेटा थ्री लेयर्स ऑफ सेल्स होती हैं। क्या होती हैं? Three layers of cell, that's why they are known as triploblastic. Tri मतलब तीन होता है और ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब बेटा बॉडी के अंदर इस इनकी जो बॉडी बनी है वो थ्री लेयर्स ऑफ सेल्स बनी है, ठीक है। किससे बनी है? Three layers of cells. So I can write this, they are triploblastic, ठीक है, ऐसा हम लिख सकते हैं। ये तीन पॉइंट हो गए। दूसरा पॉइंट बेटा क्या करना है, इनके अंदर टिश्यूज तो होते हैं क्योंकि मल्टी सेलुलर है, मैंने लिखा ना ऊपर मल्टी सेलुलर है, तो they have tissues but they don't have real organs, ठीक है। So we should write this, they have tissues but no real organs. ठीक है, इनके पास बेटा टिश्यूज होते हैं पर रियल ऑर्गन्स नहीं होते। ठीक है, दूसरी बात हम क्या याद करेंगे बेटा, इनके पास एक सॉर्ट ऑफ बॉडी कैविटी होती है, यानी कि लाइक अ बॉडी कैविटी होती है, एग्जैक्ट ट्रू बॉडी कैविटी नहीं होती। ठीक है, अब देखो कोई वॉर्म है, उसके अंदर बेटा बॉडी कैविटी तो होगी ना, वो लिविंग है, <coughs> बट क्या होता है वो बॉडी कैविटी बिल्कुल होलो नहीं होती है, ये ध्यान रखना, बिल्कुल होलो नहीं होती है वो, उ-, उसके अंदर, अ, इन्हीं का जिससे बने होते हैं सेल्स की, वही सेल्स भरी हुई होती है, तो एक सॉर्ट ऑफ हो, हो, मतलब, अ, बॉडी कैविटी है। So we can write pseudocoelomate. Pseudo मतलब बेटा क्या होता है, फॉल्स, यानी कि एग्जैक्ट नहीं है, अप्रोप्रिएट नहीं है, काइंड ऑफ है, काइंड ऑफ, ठीक है, like. So we can write this, they have, they have pseudo, uh, they have pseudocoelom, यानी बेटा इनके अंदर, अ, क्या है, इनके अंदर एक फॉल्स बॉडी कैविटी है। ठीक है, यहाँ लिख दूं मैं ब्रैकेट में ताकि तुम्हें याद रहे, फॉल्स बॉडी कैविटी, एक काइंड ऑफ बॉडी कैविटी है, एग्जैक्ट बॉडी कैविटी नहीं है जो होनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है बेटा, ये क्या होते हैं, ये होते हैं पैरासिटिक वॉर्म्स। ये मोस्टली पैरासिटिक वॉर्म्स होते हैं। पैरासिटिक मतलब मैंने आपको कई बार समझाया, पैरासिटिक मतलब जो किसी के अंदर या ऊपर रहते हैं और उससे अपना खाना लेते हैं और उसको नुकसान पहुंचाते हैं। This is the parasitic form of association. So mostly are parasitic forms. ये करते हैं बेटा बीमारियां हमारे अंदर, जैसे <coughs> इंटेस्टाइन में, इंटेस्टाइन में क्या होता है बेटा, इंटेस्टाइन के अंदर हमारे कीड़े हो जाते हैं, है ना, ascariasis, tape worm, pin worm, round worm जो कहते हैं ना हम लंबे लंबे, वो यही होते हैं एक्चुअली, Nematoda ही होते हैं। ठीक है, अभी आपने देखना है कैसे, अ, आपने माइक्रोस्कोप की इमेज देखी थी ना कैसे हिल रहे थे, ये यही होते हैं जो हमें डिजीज कॉज करते हैं। So we can write this, they are parasitic and disease causing, and disease causing. ठीक है, मेरे पीछे भी कॉजिंग ही लिखा है, they are parasitic and disease causing, बस इतना। अब आपको याद करने हैं बेटा इनके कुछ एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल्स बोले तो जैसे कि हो गया बेटा फाइलेरिया, फाइलेरियल हो गया, इसमें भी मेल फीमेल होते हैं, फाइलेरियासिस करते हैं, एलिफेंटियासिस बताया था ना मैं तुम्हें, एलिफेंटियासिस क्या होता है, फाइलेरिया डिजीज होती है जिसमें, अ, मेनली ये मेल को अटै-, अ, अटैक करते हैं। और क्या होता है उसमें बेटा, अ, जो, अ, अ, लोअर एब्डोमेन एरिया होता है वो इतना ज़्यादा स्वेल अप हो जाता है कि, अ, बेटा चलना फिरना दुश्वार हो जाता है। एक तरह से एलिफेंटियासिस नाम ही इसलिए देखिए क्योंकि वो एलिफेंट की तरह बहुत बड़ा हो जाता है एरिया। अब वो चाहे लेग हो, चाहे लोअर एब्डोमेन एरिया हो, ठीक है, चाहे पेल्विक एरिया हो, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ठीक है, तो वो ह-, हमें डिजीज कॉज करते हैं। दूसरी बात बेटा राउंड वॉर्म्स हो गए, राउंड वॉर्म्स, पिन वॉर्म्स, ये जो हमारे इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं, ये सारे बेटा कौन होते हैं? Nematoda होते हैं, ठीक है। ये जितने भी वॉर्म्स हैं ये सारे Nematoda के अंदर फॉल करते हैं। ह्यूमन के अंदर जो डिजीज करते हैं, ह्यूमन के इंटेस्टाइन के अंदर, जो कहते हैं ना पेट में कीड़े होना, पेट में नहीं एग्जैक्टली वो इंटेस्टाइन में होता है, क्योंकि इंटेस्टाइन बेटा हमारा उसके अंदर ही मेन डाइजेशन होता है हमारे अंदर, है ना। हमारे खाने का क्या लगता है, क्या हमारा पेट खाना पचाता है? जी नहीं, हमारा पेट सिर्फ चर्निंग करता है, है ना। हमारा पेट सिर्फ चार से पाँच घंटे तक तो चर्न करता है हमारे फूड को, यानी बहुत छोटे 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 पार्टिकल्स में तोड़ देता है, एक तरह से जूस बना देता है उसका, है ना। एक्चुअल डाइजेशन तो एब्जॉर्प्शन वगैरह हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में होती है, जहाँ पे मेन मिनरल्स, विटामिन्स, न्यूट्रिशन निकलते हैं, और वहीं पे ये लोग हमें ये आ जाते हैं, कीड़े Nematoda आ जाते हैं, और वहाँ जो हमें चाहिए होती है मिनरल्स और न्यूट्रिशन वो ये भाई सब खा के बैठते हैं, ठीक है। इनमें बेटा एक खासियत क्या होती है, जो मेल होता है, यानी कि इनका Nematoda का जो मेल वाला, अ, प-, मेल ऑर्गेनिज्म होता है वो बेटा थोड़ा सा छोटा होता है, फीमेल वाली बहुत लंबी होती है वॉर्म, ठीक है। मेल वाला बहुत छोटा होता है, फीमेल वाली, अ, जो होती है वो बहुत लंबी होती है। जैसे मैं तुम्हें यहाँ बना के दिखाऊं, फॉर एग्जाम्पल, अ, ये अगर मेल है, ठीक है, अगर ये मेल है तो फीमेल वाली बेटा इससे बहुत लंबी होती है, ठीक है। ये इसका एक, अ, बहुत ही की फीचर है मेल और फीमेल का। ये लो मैं बना देती हूँ यहाँ पे, ये आपका मेल हो गया और ये आपकी फीमेल हो गई, ठीक है। ये होता है बेटा एस्केरियासिस, एस्केरिस। ये क्या कॉज करता है? एस्केरियासिस कॉज करता है, ठीक है। क्लियर हो गया। Nematoda के बारे में हमें सिर्फ कितने पॉइंट्स याद करने हैं? हमें सिर्फ सिक्स पॉइंट्स याद करने हैं, प्लस एग्जाम्पल। सिक्स पॉइंट्स में कुछ भी नहीं है। एक पॉइंट तो मैंने बहुत ही नॉर्मल सा लिखा था कि they are multi cellular eukaryotes, वो तो हमें पता ही है। दे आर बायलेटरली सिमेट्रिकल। अगर इनको हम बीच में से, अ, भाग करें इनका, अगर हमको एक, एक लाइन बनाए तो दे आर, इनका लेफ्ट हाफ और राइट हाफ बेटा आइडेंटिकल होता है, ठीक है। दे आर ट्रिप्लोब्लास्टिक। इनके जो सेल्स, जो इनकी बॉडी है वो थ्री लेयर्स ऑफ सेल्स से बनी हुई होती है, थ्री लेयर्स ऑफ सेल्स से। That's why they are known as triploblastic. They have tissues. Tissues हैं क्योंकि भाई मल्टी सेलुलर है, पर रियल ऑर्गन्स नहीं है इनके अंदर, ठीक है। ऑर्गन्स रियल नहीं होते Nematoda के अंदर, ये ध्यान रखना। दे हैव स्यूडोसिलम, यानी कि kind of body cavity, exact body cavity नहीं है जैसी होनी चाहिए, एक लाइक स्ट्रक्चर होता है बॉडी कैविटी का, ठीक है, but they don't have a exact, uh, coelomate या true coelom. They have they are parasitic and disease causing. ये पैरासिटिक होते हैं बेटा, होस्ट के अंदर रहते हैं, जैसे कि मैंने बताया ह्यूमन के इंटेस्टाइन के अंदर खाते पीते हैं, वही लंबे होते चले जाते हैं, बड़े होते चले जाते हैं। एंड डिजीज कॉजिंग, और क्या करते हैं बेटा, बीमारियां करते हैं। कभी कभी पैरासाइट जो है बेटा हमारे, इंटेस्टाइन के अंदर रहते हैं, खाते हैं, पीते हैं, इनकी इतनी लेंथ बढ़ जाती है। कभी-कभी ऐसा होता है बेटा, इंसान का ये कह लो खाना दुश्वार हो जाता है, मुंह से भी बाहर निकलने लगते हैं, या कभी-कभी ऐसा होता है बेटा ये इनको सर्जरी से भी बाहर निकालना पड़ता है। So we have to very careful कि हम जो भी खाते हैं पीते हैं वो उसमें बहुत हाइजीनिक चीज़ें हों, ठीक है। ऐसी गंदी वंदी मत खा लिया करो कहीं से भी उठा के, और चीज़ों को वॉश करके ही खाया करो। नॉर्मली हम जो वॉश नहीं कर पाते वहाँ छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, हमें दिखते भी नहीं हैं और वो सीधे हमारे पेट में जाते हैं। So we should take care of that, ठीक है। तो Nematoda क्या होता है? Nematoda से तुम ये देखो, Nematoda से क्या तुम याद करने की ट्रिक लगा सकते हो। इतना अगर मैंने तुम्हें बता दिया कि ये इंटेस्टाइन के अंदर होते हैं, यानी हम लोगों, हम ह्यूमंस के अंदर होते हैं, तो आप बेटा Nematoda से नेम शब्द से ये जंबल वर्ड करके लगा सकते हो कि मेन, है ना, यानी मेंस के, यानी ह्यूमन के अंदर पाए जाते हैं, और ह्यूमन के अंदर पाए जाते हैं, इससे आप ये पता लगा लो कि इनके अंदर क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक है। Nematoda हमारा कंप्लीट, चलते हैं आगे, पढ़ लेते हैं हमारी एनसीईआरटी हमें क्या बता रही है इसके बारे में। देखो ये वही वाले हैं स्ट्रक्चर जो हम मैंने बनाया था। The nematode body is also bilaterally symmetrical and triploblastic, ये चीज हमने अभी कवर करी। However the body is cylindrical rather than the flattened. हमने फ्लैटेंड पढ़ी थी बेटा किन में, प्लेटीहेलमिन्थ्स की कैसी होती है बेटा, फ्लैटेंड बॉडी होती है, लेकिन इनकी कैसी होती है, cylindrical body. There are tissues but no real organs, ठीक है। Although the sort of body cavity और स्यूडोसिलम बताया मैंने is present. There are very familiar as parasitic worms causing disease such as worms causing elephantiasis, filarial worms, ठीक है, और worms in the intestine, round worms and pin worms, ठीक है। ये है बेटा विचेरिया, ये वाला एलिफेंटियासिस का कॉज करता है, ठीक है, एलिफेंटियासिस यही कॉज करता है। इतना बड़ा वॉर्म आ जाता है अंदर और बस पूछो मत, शरीर खराब हो जाता है पूरे इंसान का, राइट। Nematoda आपका खत्म। आगे चलो, ये देखो, कुछ देख रहे हो क्या दिख रहा है, कितना सुंदर है। इसके कितने पैर होंगे बेटा, अराउंड हंड्रेड, हंड्रेड पैर होंगे इसके, सोचो कैसे भाग रहा है ये। आगे देखो, ये Annelida है बेटा, ये सारे जो अभी हमने देखा ना वो, वो भी Annelida थे। आप एक चीज ध्यान से नोटिस करो, इनकी बॉडी पे बेटा सेगमेंट्स बने हुए हैं। क्या बने हुए हैं? सेगमेंट्स। देखो दिखाऊं मैं तुम्हें अगर, रुको, ये देखो सेगमेंट्स दिखाई दे रहे हैं, देखो नोटिस करो कितने छोटे छोटे सेगमेंट्स हैं, दिख रहे हैं? सेगमेंटेड बॉडी होती है इनकी, ये Annelida में आते हैं। हाँ, अर्थवॉर्म इसी में आते हैं। चलो आगे, ये देखो मूवमेंट देखो इनकी, कितने सुंदर लग रहे हैं। चलो पढ़ते हैं क्या होता है बेटा हमारे Annelida में, क्या होता है ध्यान से देखें। Annelida जो है ये भी बायलेटरली सिमेट्रिकल होती है और ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है, ठीक है। सो सबसे पहले क्योंकि आप जानते हो आप ट्रिप्लोब्लास्टिक और बायलेटरल सिमेट्रिकल क्या होता है, तो मैं आपको बता ही देती हूँ। रुक जाओ, They are bilaterally, ये पॉइंटर्स लिख लेना बेटा, ये काम आएँगे तुम्हारे। बायलेटरली सिमेट्रिकल एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक, ठीक है, एक पॉइंट ये हो गया। सेकंड पॉइंट बेटा हम क्या है, इनके अंदर से तो आना शुरू हुई थी ट्रू बॉडी कैविटी। Annelida के अंदर बेटा क्या होती है, ट्रू बॉडी कैविटी यानी सिलोमेट, ठीक है। True body cavity allows the true organs packed inside them. True body cavity है इसलिए इनके अंदर ऑर्गन्स भी हैं, वो, वो भी रियल ऑर्गन्स हैं। तो मैं लिख दूँ they have true body cavity, ये चीज ध्यान रखना which is very important, and this allows, and this allows real organs to pack inside, to pack inside, right? यानी इनके पास रियल ऑर्गन्स भी हैं, ठीक है, जैसा कि किसमें नहीं था, Nematoda में नहीं था, ना बॉडी कैविटी ट्रू थी और ना ही ऑर्गन्स थे बेटा, ठीक है, टिश्यूज थे उनमें। इनमें बॉडी कैविटीज भी होती है और टिश्यूज भी होते हैं और रियल ऑर्गन्स भी होते हैं Annelida में। अब देखो बेटा क्या होता है यहाँ पे, इनके पास एक्सटेंसिव ऑर्गन डिफरेंशिएशन है। पहले तो ये लिख लो पॉइंट, एक्सटेंसिव ऑर्गन डिफरेंशिएशन। अब मैम ये क्या होता है मैं बताती हूँ, देखो आगे वाली स्लाइड पे दिखाती हूँ। जैसे ये क्लिप आर्ट है, ये सिर्फ क्लिप आर्ट है बट स्टिल मैं आपको दिखाती हूँ। इनके पास बेटा हेड भी होता है, टेल भी होती है, बीच में बेटा ये सेगमेंटेड बॉडी है, ठीक है। तो इनके पास क्या है बेटा, बॉडी डिफरेंशिएशन है, ठीक है, बॉडी डिफरेंशिएशन है, ठीक है। अब हम इसमें ये भी लिखेंगे they have difference in the segmental forms with segments lined up one after another, ठीक है। They have segmented body which are lined up one after another, यानी एक के बाद एक सेगमेंट है, दिखाई दे रहा है। देखो इसमें भी देखो रेड और ब्लैक, रेड और ब्लैक, रेड और ब्लैक दिखाई दे रहा है। ये देखो ये सेगमेंट्स दिखाई दे रहे हैं, red and black, red and black, red and black, ये सेगमेंट्स हैं बेटा, ठीक है। दूसरा हम क्या देखेंगे बेटा, ये कहाँ पाए जाते हैं, ये फ्रेश वाटर में भी पाए जाते हैं और ये मेराइन वाटर में भी पाए जाते हैं। ऐसा नहीं है कि एक्वेटिक है, पर ये ज़्यादातर बेटा पानियों में, मतलब थोड़ा पानी इनको चाहिए चाहिए होता है, ठीक है। तो they are found in fresh water plus marine water, दोनों में पाए जाते हैं, क्लियर? अगर बात करूं मैं इसके एग्जाम्पल्स की, अगर मैं एग्जाम्पल्स की बात करूं तो इनमें कौन कौन आ जाएंगे? सबसे पहले तो अर्थवॉर्म ही लिख दो। अर्थवॉर्म हमने सबसे अच्छे से देखा हुआ है। उसकी बॉडी में भी क्या होता है बेटा? उसकी बॉडी में भी सेगमेंट्स होते हैं। दूसरा आप क्या लिखोगे बेटा? दूसरा हम लिखेंगे लीच। जो लीच होती है ना बेटा, वो भी Annelida होती है। और क्या लिखोगे बताओ? लीचेस हो गया, अर्थवॉर्म हो गया, और क्या होता है बेटा? एक होता है नीरीस, ये भी आपका Annelida में आता है, ठीक है। अच्छा एक चीज और बता दूं बेटा, जो एंड पॉइंट है, देखो जहां पे मैंने टेल मार्क किया बेटा, यही इनकी एनस भी होती है, ठीक है। ये इनका एक्सक्रीटरी ऑर्गन, क्योंकि इनके पास ऑर्गन्स हैं, रियल ऑर्गन्स हैं, तो ऑर्गन्स में बेटा एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स भी होंगे, तो एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स इनकी बॉडी के बिल्कुल एंड में होते हैं। क्लियर हो गया? बस हमें इतना ही याद करना था Annelida के बारे में। Annelida, Annelida वाला तो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग लगा होगा तुम्हें, ये तो तुम एक्सप्लोर करके देख भी सकते हो, है कि नहीं? तो बस देख लेना इसे। चलो आगे देखते हैं एनसीईआरटी क्या बोल रही है, ध्यान से सुनेंगे। देखो बेटा ये एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स हैं। नेरीज तुम्हारे सामने दिखाई दे रही है, कितने ज्यादा तो इसके पैर हैं, है ना। चलो, Annelid animals are also bilaterally symmetrical and triploblastic, but in addition they have true body cavity. ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकता है, ट्रू बॉडी कैविटी कहाँ से स्टार्ट हुई थी आना? Annelida, फाइलम Annelida से। He, this allows true organs to be packed inside the body structure. There is thus extensive organ differentiation. This differentiation occurs in segmental fashion. यानी कि एक के बाद एक के बाद एक सेगमेंट बहुत करीने से लगा हुआ था। देख रहे हो यहाँ पे जितने भी डायग्राम है, देखो बेटा कैसे सेगमेंट्स लगे हुए हैं, देख रहे हो ना, ये ये सेगमेंट्स हैं। नेक्स्ट देखो, these animals are found in variety of habitats like fresh water, marine water as well as land. ये लैंड में भी होते हैं, तो यहाँ पे ये लिख लो लैंड, ये लैंड में भी पाए जाते हैं बेटा, पानी में भी, लैंड में भी। अब तुम देखो ना, केंचुए जो होते हैं, अर्थवॉर्म होते हैं, वो तो सबने देखे होंगे, कहाँ रहते हैं? मिट्टी के अंदर रहते हैं ना, रहते हैं ना। और जैसे बारिश होती है वो बाहर निकल आते हैं, लैंड पे निकल आते हैं। उनको ध्यान से ऑब्जर्व करना, उन पे सेगमेंट्स होते हैं बेटा, बिल्कुल आपको ऐसी ही बॉडी नजर आएगी जैसे कि आपको कहाँ पे दिख रही है। देखो यहाँ पे जो मैंने आपको एक पिक्चर दिखाई थी, यहाँ देखो ये, ये वाली बॉडी ऐसे ही चलता है ना, ये अर्थवॉर्म ही है, देख रहे हो ढंग से, इसको नोटिस करना, एक बार एक्सप्लोर करके देखना। Earthworms and leeches are the familiar example. Familiar example इसलिए लिखा क्योंकि इससे सबका एनकाउंटर होता है, हमने देखा हुआ है आसपास, है ना। तो ये था बेटा आपके Annelida के बारे में, ठीक है। तो हमने कवर कर लिया आज क्या, Annelida भी और Nematoda भी, ठीक है। अब ये कैरेक्टरिस्टिक्स याद कर लेना, ज्यादा तो है ही नहीं। देखो इसमें कितने पॉइंट्स हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, सिर्फ फाइव पॉइंट्स हैं, याद कर लेना, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। Annelida से Annelida को तुम ऐसे याद कर सकते हो कि इसमें अर्थवॉर्म आता है, और अगर अर्थवॉर्म है तो बस तुम्हारे दिमाग में फिर सब कुछ क्लिक हो जाएगा। क्या क्या, सेगमेंटेड बॉडी है, ट्रू रियल ऑर्गन्स हैं, ट्रू बॉडी कैविटी है, ठीक है, और क्या है बेटा, ये कहाँ पाए जाते हैं, फ्रेश वाटर, मेराइन वाटर और लैंड पे भी। ये चीज़ें तुम ऐसे करके याद कर सकते हो। हालांकि मुश्किल है नहीं, एक दो बार अगर रिवीजन करोगे ना तो तुम्हें सारी चीज़ें दिमाग में बैठ जाएंगी, ठीक है। तो Nematoda कंप्लीट हो गया और हमारा क्या कंप्लीट हो गया, Annelida कंप्लीट हो गया, ठीक है बेटा। तो आज के लिए दो ही हम फाइलम कंप्लीट करेंगे, आज का इतना ही रखते हैं। कल मैं आपको और इसके आगे के फाइलम्स करवाऊंगी, which is very important one, Arthropoda, ठीक है। Annelida से भी क्वेश्चंस आते हैं, आर्थ्रोपोडा से भी बेटा बहुत क्वेश्चंस आते हैं, तो कल आर्थ्रोपोडा वाला करेंगे और मोलस्का भी कर लेंगे, ठीक है। तो कल 12 बजे सारे बच्चे रेडी हो जाना, आने के लिए टाइम पे आ जाना। अच्छा, जो आज मैंने पढ़ाया अगर उसमें से किसी भी बच्चे को कोई डाउट रह गया हो, कुछ पूछना हो, कोई स्पेसिफिक कैरेक्टर तुम्हें समझ ना आया हो किसी भी फाइलम का, तो बेटा मुझे है ना मेंशन करना कि मैम मुझे ये चीज़ समझ नहीं आई, तब जाके मैं तुम्हारे डाउट्स क्लियर कर पाऊंगी नेक्स्ट क्लास में। ऐसे तो मैं क्लियर नहीं कर पाऊंगी अगर आप सिर्फ ऐसे बोलोगे कि मैम समझ नहीं आया तो, है ना। You have to mention the doubt कि आपको क्या नहीं समझ आया, राइट। तो ठीक है बेटा, क्लास को रखते हैं इतना ही, आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। कल स्टार्ट करेंगे हम नया फाइलम, तब तक के लिए bye bye, all the very best to all of you for your exams. Pressure नहीं लेना, आराम से पढ़ना है, ठीक है। Bye bye, take care, stay safe and stay alert.